स्मिर्चा बढगाम जिल्या मदे काल मोठी चक्मक जलिये विशेश मने जे या तीन तरून आणी एका दहशत वादेच अम्रोत्यु जलाई ते सश्ट जवान अही जक्मी जले तर बढगाम चा चादूरा मधे दहशत वादी दढ़ून बसलेद अशिमाईती सी आर्पी एफ आणी पोलीसान न मिलाली तर एका वरिष्ठ घराला घरला वर दहशत वादेनना गोडी बार करालास तेनी सुरुवात केली सी आर्पी एफ न प्रत्युत्तर देला सुरु केला वर स्थानिक तरूनिया घरा कड़े येव लागले आणी थोड़े अस वल्या ते जवानान वर दगड़फे कही करू लागले आज अधी चा गोशना ही देव लागले तर जवानाननी आधी अश्रुद्धूर आणी चर्यांसा वापर केला पंत्यासा फार काही परिणाम ज़ाला नहीं शेवटी जवानानना गोई पर करावा लागला या तीन तरूनांसा मृत्यू ज़ाला सुन लश्कर प्रमुख बीपिन रावत याननी कही दिवसन पुर्वे किशारा ही दिला होता दहशत वादयना पाठीमबा देना रहना ही दहशत वादयन सर्खस वागव लजाई असल अश्कर प्रमुख मनाले होते या सग्रय मुए कश्मीर खोर्या मदे सध्या तानावची परिस्थिती है अडोरा इलाके में कल एंकाउंटर साइट के नजदीक तीन सिवेलेंस की मौत के बाद अलगावादी नेताओं ने हरताल की कॉल दी थी और आज हरताल का असर दिख रहा है जैसा कि आप देख सकता है यह लाल चोक का इलाका है यहाँ पे सारी दुकाने बंद हैं और युनिवस्टी चाहे सेंटरल इनिवस्टी हो इसलामिक इनिवस्टी हो या कश्मीर इनिवस्टी हो वहाँ पर जितने भी एक्जाम्स थे वो पोस्ट पॉन्ट किये गए और साथ ही रेल सर्विस भी सस्पेंड की गई है तो ऐसे में ये कहा जा सकता है कि अभी कश्मीर में situation काफी tense है चुकि पहले भी पांच महीने लगातार हर्ताल हुई थी उसके बाद फिर से हाला पट्री पे आ रहे थे लेकिन कल के इस incident के बाद फिर से situation जो है वो काफी tense गाटी में हुई है हाला कि यहां अब कुछ दिनों के बाद by elections भी हो रहे हैं दो parliament seats पे तो ऐसे में security का एक बहुत बड़ा concern इस वक देखने को मिल रहा है और situation overall tense दिख रही है कैमरामेन मुस्ताकवार के साथ रिफत अब्दुला, IBM लोकमत, सिरी नगर